Galaxy of Unani medicine में आप तमाम लोगों का खैर मकदम है। आज हम स्टार्ट करेंगे आपका नेक्स्ट लेक्चर। इससे पहले जो हम लोग पढ़ रहे थे उसी को कंटिन्यू करेंगे। यहाँ हम फीटस के बारे में पढ़ेंगे। फीटस के अंदर एक है एक एम्ब्रियोनिक पीरियड और एक है फीटल पीरियड। तो एम्ब्रियोनिक पीरियड कब कहेंगे उसको और फीटल पीरियड कब कहेंगे? अगर आप अगर थोड़ा सा ध्यान दें, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है, अगर उस मेंस्ट्रुअल साइकिल पर थोड़ा सा अगर आप बैक जाएं, जैसे एक लेडी है जिसकी मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो 28 डेज की है, ये वन टू फाइव ये जिस दिन ये मेंसेस आते हैं, ठीक है, ये हो गया 14 डेज और ये हो गया 28 डेज। और आपको पता है कि जो ओल्यूशन होता है वो किस दिन होता है? 14 डे। अगर एक लेडी जिसकी मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो 28 डेज की है तो उसका ओल्यूशन का किस दिन होता है? 14वें दिन। या आप यूं कह सकते हैं कि जो ओल्यूशन है पीरियड आने से 14 डेज पहले ओल्यूशन होता है। तो ये पीरियड क्या कहलाता है? पहले आपने इसको पढ़ा होगा कि ये पीरियड क्या कहलाता है, प्रोलिफरेटिव फेज। और ये पीरियड क्या कहलाता है? Secretory phase. अगर आप इस तब की अगर हम बात कर रहे हैं, अगर ओल्यूशन के बाद अगर क्या हो रहा है, फर्टिलाइजेशन हो जा रहा है, तब की अगर हम बात करें तो ये फेज क्या कहलाएगी? ओलूटरी फेज कहलाएगी। ओलूटरी पीरियड भी आप इसे कह सकते हैं, ओलूटरी पीरियड या ओलूटरी फेज। उसके बाद फोर्टीन्थ डे पर क्या होगा? ओल्यूशन होगा।
अगर ओवा रिलीज होता है, ओवा रिलीज होने के बाद क्या कह हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन होगा और फर्टिलाइजेशन के नतीजे में आपका जाइगोट बनेगा। ठीक है, <clears throat> जाइगोट बना, ये जाइगोट, अब जाइगोट तो आपका कहां बना, यहां इस पीरियड में बना है, यहां पर बना, क्योंकि यहां पर क्या हुआ, ओवल्यूशन हुआ, ओवा रिलीज हुआ, ओवा रिलीज होने के बाद स्पर्म से इसने फ्यूज करके जाइगोट बनाया। अब यहां से क्या है, ओवा का जो होगा आपका, ये ओवा क्या है, डेवलप करना शुरू करेगा। पहले ओवा फ्यूज हुआ, यूनिसेलुलर बना, उसके बाद दो सेल, चार सेल, आठ सेल या ब्लास्टोमियर, ब्लास्टुला और मारूला बना। मारूला बनने के बाद यहां तक आने के बाद क्या हो गया आपका, टू वीक हो गया। ठीक है, यानी जो नेक्स्ट पीरियड जहां पे नॉर्मली आना था ट्वेंटी एट डेज के बाद, ये पीरियड क्या हो गया, टू वीक्स का हो गया, क्योंकि चौदहवें दिन क्या हुआ, फर्टिलाइजेशन हुआ और अट्ठाईसवें दिन तक जो जाइगोट बना था वो जाइगोट कितने दिन का हो गया, टू वीक्स का हो गया। टू वीक्स के बाद यानी third week to eighth week, यानी यहां से लेके कब तक, आठवें वीक तक, यानी three week to eight week, ये क्या कहलाएगा, एम्ब्रियो कहलाएगा। ठीक है, एम्ब्रियोनिक पीरियड कहां से कहलाता है, third week to eighth week, यानी यहां से यहां तक का ये जो टाइम पीरियड है ओवल्यूशन से लेके नेक्स्ट नॉर्मल साइकिल के बीच तक का, ये क्या है, वो जो आपके जाइगोट बना है या जिसे आप कहते हैं कि फीटस जो है, ये फीटस कितने दिन का हो गया, टू वीक्स का हो गया। टू वीक्स के बाद यानी थर्ड वीक से लेके एट्थ वीक तक उसको हम क्या कहेंगे, एम्ब्रियोनिक पीरियड कहेंगे। यानी वो जाइगोट जो कि कब बना, फोर्टीन्थ डे में बना आफ्टर ओवल्यूशन, यानी ओवा के फ्यूजन के बाद, ओवा जब स्पर्म से फ्यूज हुआ तो उसको हम क्या कहते हैं, जाइगोट कहते हैं। ये जाइगोट ब्लास्टोमियर और फिर मारूला के अंदर चेंज होता है और फर्दर उसके अंदर चेंजेस लगातार आते रहते हैं। तो नेक्स्ट साइकिल तक, यानी जिस दिन अगर मान लीजिए कि अगर ये फ्यूजन नहीं होता या फर्टिलाइजेशन नहीं होता तो यहां पर पीरियड फिर से आ जाते। तो जाहिर है कि यहां से यहां तक का फेज जो है, यहां पर जो उसकी एज है फीटस की, ये एज टू वीक्स की हो जाएगी। यहां से फिर इसके बाद यहां का जो पीरियड है यहां से लेके आपके एट्थ वीक तक को हम क्या कहेंगे? एम्ब्रियोनिक पीरियड कहेंगे या एम्ब्रियो कहेंगे, या उसको हम क्या कहते हैं? एम्ब्रियोनिक पीरियड। यानी जो जाइगोट है, इस जाइगोट का जो एम्ब्रियोनिक पीरियड है वो थर्ड वीक से लेके एट, आपके एट्टी, एट्थ वीक तक का जो, अ, एम्ब्रियो होगा, जो जाइगोट होगा, उसे हम क्या कहेंगे? एम्ब्रियोनिक पीरियड कहेंगे। यानी तीसरे हफ्ते से लेके आठवें हफ्ते तक का जो पीरियड क्या कहलाता है? एम्ब्रियोनिक पीरियड कहलाता है। और आठवें हफ्ते के बाद, या आप एट्थ वीक कह सकते हैं या ninth week up to the delivery, यानी नौवें हफ्ते से लेके at the time of birth, वो चीज क्या कहलाता है? फीटल पीरियड कहलाता है। यानी जब जाइगोट की जो एज है दो वीक से ले, यानी तीसरे वीक से लेके आठवें वीक तक के जाइगोट को हम क्या कहेंगे? एम्ब्रियो कहेंगे। और आठवें या नौवें वीक से लेके डिलीवरी तक का जो टाइम है उसको हम क्या कहेंगे? फीटस कहेंगे। तो एम्ब्रियो और फीटस में कोई फर्क नहीं है, बस उसके एज के हिसाब से उसको अलग-अलग नाम दे दिया गया है। यानी जो फर्टिलाइज्ड ओवा है या जो जाइगोट है, वो जाइगोट जब उसकी एज तीसरे हफ्ते से लेके आठवें हफ्ते के बीच में है तो उस जाइगोट को हम क्या कहते हैं? एम्ब्रियो कहते हैं। यानी एम्ब्रियो क्या है? जो फर्टिलाइज्ड ओवम है या जो जाइगोट है, जब उसकी एज जब तीसरे हफ्ते से लेके आठवें हफ्ते तक के बीच में, उस जाइगोट को हम क्या बोलते हैं? एम्ब्रियो बोलते हैं। उसके बाद नौवें हफ्ते से लेके at the time of birth, यानी डिलीवरी के टाइम तक उस फर्टिलाइज्ड ओवम को या उस जाइगोट को हम क्या बोलते हैं? फीटस बोलते हैं। तो फीटस और एम्ब्रियो कोई फर्क नहीं है, सिर्फ क्या है, अपने डेवलपमेंट या अपनी एज के अकॉर्डिंग उसके अंदर जो चेंज, जैसे जैसे टाइम गुजरता जाएगा ये चीजें क्या है, आहिस्ता आहिस्ता उसके अंदर डेवलपमेंट होगा और चीजें चेंज होती चली जाएंगी। तो जब जाइगोट का जो एज होगी, यानी तीसरे हफ्ते से लेके आठवें हफ्ते तक जो जाइगोट होगा उसको हम एम्ब्रियो कहेंगे और उस टाइम पीरियड को हम एम्ब्रियोनिक पीरियड कहेंगे। और आठवें या नौवें हफ्ते से लेके डिलीवरी तक का जो पीरियड होगा उसको हम फीटल पीरियड कहेंगे और इस पीरियड के अंदर जो जाइगोट होगा उसको हम फीटस के नाम से जानते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि फीटस किसे कहते हैं और एम्ब्रियो किसे कहते हैं। फीटस और एम्ब्रियो, क्योंकि एग्जाम में हो सकता है आपके आ जाए कि एम्ब्रियोनिक पीरियड कहां से कहां तक होता है या फीटल पीरियड कहां से कहां तक होता है। तो एम्ब्रियोनिक पीरियड हम कब कहेंगे? थर्ड टू एट्थ वीक, और जो फीटल पीरियड है वो नाइन्थ टू डिलीवरी। आप एट्थ के बजाय आप इसको नाइन्थ भी कह सकते हैं, नाइन्थ टू डिलीवरी। तो आप ये याद रखिएगा।
उसके बाद है फीटल लेंथ। एक होता है क्राउन रम्प लेंथ। तो क्राउन रम्प लेंथ क्या होता है, और एक होता है आपके क्राउन हील लेंथ, एक होता है crown lump length, crown rump length. Crown rump length क्या है, या सीआरएल इसी को कहते हैं। कह रहे हैं इन अर्लियर वीक्स, यानी जो शुरुआती पीरियड है, यानी जबकि अभी एम्ब्रियो क्या हो रहा है आपका, डेवलप हो रहा है, उसमें जो बच्चे की जो एज नापते हैं वो एज किससे नापते हैं हम, क्राउन रम्प लेंथ के हिसाब से हम नापते हैं कि जो फीटस की जो एज है या जो जेस्टेशनल पीरियड है वो जेस्टेशनल पीरियड कितने दिन का है। कह रहे हैं कि crown rump length is the length of the embryo और fetus from the top of its head to the bottom of the torso. It is the most accurate estimation of the gestational age in early pregnancy. यानी अर्ली प्रेगनेंसी के अंदर ये क्या है, उसकी एज को एस्टिमेट करने के लिए ये किया जाता है। और क्राउन रम्प लेंथ आप देख रहे हैं कहां से कहां तक है, इसके आप कह सकते हैं कि ये जो इसका टॉप मोस्ट और जो इसका लोअर मोस्ट है, यानी जो आप यूं कह सकते हैं कि सिटिंग पोजीशन के अंदर एक इंसान जबकि सिटिंग पोजीशन में जो है, तो अगर आप इस फीटस को देखें तो इसकी कंडीशन कैसी है कि लग रहा है कि कोई सिटिंग पोजीशन में है। तो सिटिंग पोजीशन में जो उसकी पूरी लेंथ होगी वो पूरी लेंथ क्या कहलाती है, सीआरएल, क्राउन रम्प लेंथ। और ये अर्ली प्रेगनेंसी के अंदर जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करने के लिए इसको किया जाता है। तो crown rump length is the most accurate estimation of gestational age in early pregnancy. यानी अगले अर्ली प्रेगनेंसी के अंदर हम इसको जो फीटस है इसकी एज नापने के लिए हम क्राउन रम्प लेंथ का इस्तेमाल करते हैं, यानी इससे हम पता करते हैं कि जो फीटस की एज है वो कितनी है। और ये इसकी लेंथ कैसे देखते हैं कि length of the embryo of the fetus from the top of its head, यानी हेड का जो सबसे टॉप वाला हिस्सा होगा, यानी जब इंसान करीब इस तरह से आप यूं समझ सकते हैं कि जब एक ह्यूमन बीइंग बैठा हुआ है तो उस टाइम की जो पोजीशन है बिल्कुल ये पोजीशन उसी टाइप की रहती है। और एम्ब्रियो अभी फुल्ली डेवलप्ड नहीं है, अभी इसके अंदर लगातार चेंजेस आते रहते हैं, तो ये बिल्कुल उस तरीके से होता है। तो यहाँ से यहाँ तक यानी टॉप मोस्ट से लेके लोअर मोस्ट तक का जो लेंथ है, इस लेंथ को हम कहते हैं क्राउन रम्प लेंथ। और ये अर्ली प्रेगनेंसी के अंदर जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करने के लिए किया जाता है। और ये कब किया जाता है, अर्ली प्रेगनेंसी, ये आप याद रखिएगा।
क्योंकि लेट प्रेगनेंसी में हम दूसरे हिसाब से एज को कैलकुलेट करते हैं। तो ये था आपका crown rump length in early weeks is the length of the embryo और foetus from the top of its, its head to bottom of torso. It is the most accurate estimation of gestational age in an early pregnancy. यानी क्राउन रम्प लेंथ को हम कब जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करने के लिए अर्ली प्रेगनेंसी के अंदर क्राउन रम्प लेंथ के जरिए हम जेस्टेशनल एज को अर्ली प्रेगनेंसी में कैलकुलेट करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट जो है आपका crown heel length. Crown heel length क्या है? ये भी हम फीटल लेंथ को नापने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। कह रहे क्राउन हील लेंथ या सी एच एल इसको कहा जाता है शॉर्ट में, from the end to twenty week onward, यानी बीसवें हफ्ते के बाद, यानी आप यूं कह सकते हैं कि बीसवें हफ्ते से लेके डिलीवरी के टाइम तक जब हम फीटल एज की एज, फीटल एज को कैलकुलेट करते हैं तो उसमें हम इस्तेमाल क्या किस चीज को करते हैं, क्राउन हील लेंथ के जरिए हम फीटल एज को कैलकुलेट करते हैं। कह रहे crown heel length from the end to twenty week onward, यानी जब बीसवां हफ्ता खत्म हो जाए, यानी इक्कीसवें हफ्ते से लेके डिलीवरी के टाइम तक अगर हमको जिस, जेस्टेशनल एज या फीटल एज अगर कैलकुलेट करना है तो उस टाइम हम इस्तेमाल करते हैं क्राउन हील लेंथ के जरिए हम एज को कैलकुलेट करते हैं। और क्राउन हील लेंथ क्या है कि the distance from the crown of the head to the heel in embryos. अगर आप यहां पर अगर आप फिगर देख रहे हैं तो यहां से लेके बिल्कुल यहां तक की जो इसके हील तक का जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस क्या कहलाती है, क्राउन हील लेंथ। और ये कब देखते हैं, इक्कीसवें हफ्ते से लेके डिलीवरी के टाइम तक अगर हमें जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करना है तो हम क्राउन हील लेंथ के जरिए जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करते हैं। कह रहा है कि the distance from the crown of the head head to heel in embryo और foetus and in infants the equivalent of the standing height in older person. यानी जिस तरीके से स्टैंडिंग पोजीशन में अगर इसको अगर आप देखें तो बच्चा क्या है, अब फुल्ली डेवलप्ड है, तो इसकी जो टोटल लेंथ है, यानी अगर स्टैंडिंग पोजीशन में है तो बिल्कुल सर से लेके पैर तक की जो लेंथ है, ये लेंथ क्या कहलाती है, क्राउन हील लेंथ। और इसका इस्तेमाल कब हम करते हैं, इक्कीसवें हफ्ते से लेके डिलीवरी के टाइम तक अगर बच्चे की या फीटस की जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करना है तो उस टाइम हम क्राउन हील लेंथ का इस्तेमाल करते हैं। कह रहे कि length is the more reliable criteria than weight to calculate the age of the foetus. यानी जो क्राउन हील लेंथ है या लेंथ का जो क्राइटेरिया है जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करने के लिए ये ज्यादा रिलायबल है किसके बनिस्बत, वेट के, यानी फीटस की के वेट को वेट के हिसाब से, यानी फीटस के वेट के हिसाब से जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करना करने के मुकाबले में लेंथ के हिसाब से जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करना ज्यादा रिलायबल है। उसे कह रहा है कि length is the more reliable criteria than weight to calculate the age of the foetus. यानी अगर जो फीटस की एज को अगर कैलकुलेट करना है तो वेट के बजाय हम उसकी लेंथ के जरिए उस जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करें, क्योंकि जेस्टेशनल एज जो है वो लेंथ के अकॉर्डिंग ज्यादा एक्यूरेसी है बनिस्बत वेट के। तो ये हम जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करने के लिए अर्ली प्रेगनेंसी में क्राउन रम्प लेंथ का इस्तेमाल करते हैं और लेट प्रेगनेंसी या इक्कीसवें हफ्ते से लेकर डिलीवरी के टाइम तक क्राउन हील लेंथ के जरिए हम जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करते हैं। और ये जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट करने के लिए लेंथ का जो क्राइटेरिया है ये ज्यादा रिलायबल है बनिस्बत वेट के अकॉर्डिंग। तो ये दो आपको जेस्टेशनल एज कैलकुलेट करने के लिए दो चीजों का हम इस्तेमाल करते हैं, एक क्राउन रम्प लेंथ के जरिए और दूसरा क्राउन हील लेंथ के जरिए। क्राउन रम्प लेंथ का इस्तेमाल हम अर्ली प्रेगनेंसी या अप टू ट्वेंटी वीक तक करते हैं और क्राउन हील लेंथ का इस्तेमाल इक्कीसवें हफ्ते से लेके कहां तक हम करते हैं, अप टू द डिलीवरी. और इसी में जो लेंथ का क्राइटेरिया है ये ज्यादा रिलायबल है बनिस्बत वेट के। तो आप ये याद रखिएगा कि क्राउन रम्प लेंथ या crown heel length gestational age को कैलकुलेट करने के लिए किया जाता है। अर्ली प्रेगनेंसी के अंदर क्राउन रम्प लेंथ का इस्तेमाल करते हैं और लेट प्रेगनेंसी में या इक्कीसवें हफ्ते से लेके डिलीवरी के टाइम तक हम किस चीज का इस्तेमाल करते हैं, क्राउन हील लेंथ का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, उसके बाद है फीटल ग्रोथ। फीटल ग्रोथ कर रहा है इंक्रीज लीनियरली अंटिल थर्टी सेवेंथ वीक, यानी जो फीटस की जो लेंथ है वो लीनियर में, यानी कह रहा है increase linearly until thirty seventh week, यानी करीब सैंतीसवें हफ्ते तक जो एम्ब्रियो है या जो फीटस है, इस फीटस की, की लीनियर लेंथ लगातार बढ़ती रहती है।
कह रहा है increases linearly until thirty seventh week. कह रहे controlled by the genetic factor in first half and by environmental factor in second half of pregnancy. अगर आप प्रेगनेंसी को अगर आप दो हिस्सों में डिवाइड करें, first half and second half, यानी अगर 40 वीक की अगर हम प्रेगनेंसी मान लें तो फर्स्ट 20 वीक क्या कहलाएगा, फर्स्ट हाफ कहलाएगा, और 21 से लेके 40 वीक क्या कहलाएगा, सेकंड हाफ कहलाएगा। तो बच्चे की जो ग्रोथ होती है, ये ग्रोथ जो है फर्स्ट हाफ के अंदर जेनेटिक फैक्टर के जरिए इसकी ग्रोथ होती है, और ये ग्रोथ जेनेटिक फैक्टर्स के जरिए कंट्रोल्ड होती है। कहते हैं कंट्रोल्ड बाय, यानी fetal growth is controlled by the genetic factor in half of pregnancy या in first half of pregnancy and by environmental factor in second half of pregnancy. और जो सेकंड हाफ है वो इन्वायरमेंटल फैक्टर के जरिए ये इसकी ग्रोथ होती है। कह रहा है two third of the total calcium, यानी फीटस के अंदर जो टोटल कैल्शियम है उसका two third, two third of total calcium, three fifth of the total protein और four fifth of total iron of the fetus are drained from the mother during the last three month. यानी जो थर्ड ट्राइमेस्टर है, यानी फर्स्ट थ्री मंथ, अगर आप पूरी जेस्टेशनल एज को कैलकुलेट अगर आप करें तो इस पूरे जेस्टेशनल एज को तीन ट्राइमेस्टर में डिवाइड किया जाता है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर, दूसरा है सेकंड ट्राइमेस्टर और तीसरा है थर्ड ट्राइमेस्टर। यानी फर्स्ट थ्री मंथ जो है ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, और सेकंड थ्री मंथ और लास्ट थ्री मंथ ये क्या कहलाएगा, थर्ड ट्राइमेस्टर कहलाएगा। यानी पूरी प्रेगनेंसी को हम, जैसे नाइन मंथ की प्रेगनेंसी है तो इस नाइन मंथ को हम तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट थ्री मंथ जो होता है उसको हम फर्स्ट ट्राइमेस्टर कहते हैं। मिडिल का जो थ्री मंथ है यानी चौथा, पांचवा, छठा, उसको हम सेकंड ट्राइमेस्टर कहते हैं। सातवां, आठवां और नौवां महीना क्या कहलाता है, थर्ड ट्राइमेस्टर कहलाता है। तो जो थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर जो फीटस है वो टोटल कैल्शियम का टू थर्ड और टोटल प्रोटीन का थ्री फिफ्थ और टोटल आयरन का फोर फिफ्थ मदर से ये ड्रेन करता है। यानी जो फीटस है लास्ट थ्री मंथ में या थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर जो टोटल कैल्शियम उसकी नीड है उस टोटल कैल्शियम का टू थर्ड, टोटल प्रोटीन का थ्री फिफ्थ और टोटल आयरन का फोर फिफ्थ जो है वो मदर से ड्रेन करता है। फीटस जो है वो लास्ट ट्राइमेस्टर के अंदर यानी सातवें, आठवें और नौवें महीने के अंदर जितनी फीटस को कैल्शियम की जरूरत होती है उस कैल्शियम का टू थर्ड और जितनी प्रोटीन की जरूरत होती है उस प्रोटीन का थ्री फिफ्थ और जितने आयरन की जरूरत होती है उसका फोर फिफ्थ जो है वो मदर से ड्रेन करता है। उसी कह रहा है कि two third of the total calcium और three fifth of the total protein और four fifth of the total iron of the foetus are drained from the mother during last three month. कर average fetal weight in India is 2.5 to 3.5। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप याद रखिएगा कि average fetal weight in India is 2.5 to 3.5 KG. यानी हिंदुस्तान के अंदर जो बच्चे पैदा होते हैं उनका एवरेज वेट ढाई से लेके साढ़े तीन किलो के करीब होता है। हिंदुस्तान के अंदर जो बच्चे पैदा होते हैं उनका जो एवरेज वेट अगर आप निकालें तो ढाई से तीन, साढ़े तीन किलो के करीब इनका एवरेज वेट होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप याद रखिएगा कि average fetal weight in India is 2.5 KG to 3.5 KG. यानी हिंदुस्तान के अंदर जो भी बच्चे पैदा होते हैं उनका, उनकी जो एवरेज वेट है वो ढाई से लेके साढ़े तीन किलो के करीब होती है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका sites of haemopoiesis in foetus. यानी जब बच्चा माँ के पेट में है, इंट्रायूट्राइन लाइफ के अंदर है, उस इंट्रायूट्राइन लाइफ के अंदर जो हीमोग्लोबिन है वो हीमोग्लोबिन कहाँ कहाँ बनती है। Sites of haemopoiesis in foetus, foetus के अंदर कहाँ कहाँ पर हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होता है। कह रहा टेंथ वीक एम्ब्रियोनिक फेज के अंदर यॉक सैक के जरिए, आप याद रखिएगा। अब एम्ब्रियोनिक फेज आपको याद होना चाहिए कि एम्ब्रियोनिक फेज कहां से कहां तक है। थर्ड वीक से लेके टेंथ वीक, जो एट्थ वीक है वो वीक के वो पीरियड क्या कहलाता है, एम्ब्रियोनिक पीरियड कहलाता है। Third week to एट्थ वीक वो पीरियड क्या कहलाता है? एम्ब्रियोनिक पीरियड कहलाता है। और एम्ब्रियोनिक पीरियड के अंदर जो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन है वो यॉक सैक के अंदर होता है। यानी जब बच्चा एम्ब्रियोनिक फेज के अंदर है, जब फीटस एम्ब्रियोनिक फेज के अंदर है, उस एम्ब्रियोनिक फेज के अंदर जो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन है वो किसके जरिए होता है? यॉक सैक के जरिए होता है। टेंथ वीक में यानी एम्ब्रियोनिक फेज में तो आपके यॉक सैक से होता है, टेंथ वीक में अब किससे शुरू हो जाता है? लीवर के जरिए। यानी अब जो हीमोपोइसिस होती है वो कहां होने लगती है? लीवर में, यानी लीवर में हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होने लगता है। नियर टर्म यानी करीब लगभग डिलीवरी के टाइम या जब फुल टर्म बेबी है उस टाइम जो आपके हीमोपोइसिस है वो कहां होती है? स्प्लीन एंड बोन मैरो के अंदर। तो आप तीनों याद रखिएगा, एम्ब्रियोनिक फेज के अंदर यॉक सैक के जरिए, टेंथ वीक में लीवर में, और आपके नियर टर्म या एट फुल टर्म स्प्लीन और बोन मैरो के जरिए हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होता है। कह रहे कि adult haemoglobin appears from twenty fourth week. कह रहे कि जो एडल्ट हीमोग्लोबिन है, अगर आपको कोई हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर आपको पता होगा तो आप जानते होंगे कि हीमोग्लोबिन क्या है, एक टेट्रामेरिक मॉलिक्यूल है, यानी हीमोग्लोबिन के चार मोनोमर मिलके हीमोग्लोबिन का एक मॉलिक्यूल बनाते हैं। यूं समझिए आप कि ये चार पायरॉल रिंग है, ये बीच में आयरन है, ये इसकी ग्लोबिन चेन है। ये एक हीमोग्लोबिन मोनोमर है, ये एक हीमोग्लोबिन मोनोमर है, ये एक हीमोग्लोबिन मोनोमर है और ये एक हीमोग्लोबिन मोनोमर है। तो इसमें क्या होता है, दो अल्फा चेन और दो बीटा चेन। एडल्ट हीमोग्लोबिन के अंदर दो अल्फा चेन, ये जो आप फूल, ये चार आप फूल की पत्तियां देख रहे हैं, ये क्या है, चार पायरॉल रिंग्स हैं और इनके सेंटर में क्या होता है, आयरन होता है, और ये क्या है आपके, ये टेल जो है ये ग्लोबिन चेन है। तो ये पूरे स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, हीमोग्लोबिन मोनोमर। तो चार मोनोमर, हीमोग्लोबिन के चार मोनोमर मिलके हीमोग्लोबिन के एक मॉलिक्यूल बनाते हैं। एडल्ट हीमोग्लोबिन के अंदर दो अल्फा चेन और दो बीटा चेन होती है, और फीटल हीमोग्लोबिन के अंदर इस बीटा चेन की जगह गामा चेन होती है। यानी जो फीटल हीमोग्लोबिन है, फीटल हीमोग्लोबिन जो होगी आपके, fetal haemoglobin two alpha plus two gamma, और एडल्ट हीमोग्लोबिन जो है two alpha plus two beta. तो जो फीटल लिखा है कि adult haemoglobin appears from twenty eight weeks, यानी जो एडल्ट हीमोग्लोबिन है, एडल्ट हीमोग्लोबिन का मतलब यानी दो अल्फा और दो बीटा चेन, ये क्या कहलाती है, एडल्ट हीमोग्लोबिन कहलाती है। ये हीमोग्लोबिन अपीयर्स कब होना शुरू हो जाती है, ट्वेंटी एट्थ वीक में एडल्ट हीमोग्लोबिन अपीयर होना शुरू हो जाती है। कह रहा है adult haemoglobin appears from twenty fourth week. कह रहा है at term seventy five to eighty percent of total haemoglobin is of fetal haemoglobin, यानी at the time of delivery, at the full term जो टोटल हीमोग्लोबिन है फीटस के अंदर उसका सेवेंटी टू एट्टी परसेंट जो होता है वो फीटल हीमोग्लोबिन होती है। और आपको ये पता होगा कि जो फीटल हीमोग्लोबिन है ये ऑक्सीजन से बाइंड होने की एफिनिटी ज्यादा रखती है बनिस्बत एडल्ट हीमोग्लोबिन के। यानी fetal haemoglobin is contain more affinity to oxygen as compare to the adult haemoglobin. यानी एडल्ट हीमोग्लोबिन के मुकाबले में जो फीटल हीमोग्लोबिन है ऑक्सीजन से बाइंड होने की एफिनिटी ज्यादा रखती है। अगर आप हीमोग्लोबिन अगर मॉलिक्यूल की को अगर आप देखें तो हीमोग्लोबिन का जो मॉलिक्यूल है ये सिंपल मॉलिक्यूल नहीं है। हीमोग्लोबिन का जो मॉलिक्यूल है बड़ा टिपिकल टाइप का मॉलिक्यूल है। ऑक्सीजन के हायर पार्शियल प्रेशर पे इसका जो नेचर है वो कुछ अलग टाइप से होता है और लोअर पार्शियल प्रेशर पे हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल का जो नेचर है वो दूसरे टाइप से होता है। बिल्कुल यूं समझिए कि हायर पार्शियल प्रेशर पे जो हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल है उसकी जो एक्टिविटी है, उसका जो बिहेवियर है इस नेचर टाइप से है, और लोअर पार्शियल प्रेशर पे जो हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल का जो नेचर है वो डोनेटर टाइप से है। यानी जो अल्वियोलाई के अंदर ऑक्सीजन का जो पार्शियल प्रेशर है वो हाई है और टिश्यू के अंदर ऑक्सीजन का जो पार्शियल प्रेशर है वो लो है, तो जाहिर है कि हायर पार्शियल प्रेशर पे उसका जो नेचर है वो कैसा है, स्नेचर का है, यानी ये ऑक्सीजन को स्नैच करता है एयर से, आप यूं कह सकते हैं कि अल्वियोलाई से। तो इसलिए ऑक्सीजन क्या है, बहुत आसानी के साथ अल्वियोलाई से ब्लड के अंदर और ब्लड से फिर आपके हीमोग्लोबिन से बाइंड होते हैं। उसकी क्या फिजियोलॉजी के अंदर आप इसको पढ़ेंगे कि किस तरीके से ऑक्सीजन अल्वियोलाई से निकल के हीमोग्लोबिन से बाइंड करती है। लेकिन जब ये ब्लड आर्टरी के जरिए या आर्टा के जरिए या कैपिलरी के जरिए टिश्यू लेवल पर आता है तो टिश्यू के अंदर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कम होता है। जब ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कम होता है तो हीमोग्लोबिन की अगर यहां पर बिहेवियर स्नेचिंग टाइप से होती ऑक्सीजन के प्रति तो क्या होता, ये ऑक्सीजन टिश्यू को डिलीवर नहीं करता। तो यहां पर उसकी एक्टिविटी कैसी है, एज ए डोनर टाइप से, यानी जहां पर हायर पार्शियल प्रेशर है वहां से ऑक्सीजन को लेता है और जहां पर लोअर पार्शियल प्रेशर है वहां पर इसको क्या करता है, रिलीफ करता है या डोनेट करता है। बिल्कुल यूं समझिए कि हायर पार्शियल प्रेशर का मतलब यह हुआ कि अमीरों से वो छीना, गरीबों में बांट दिया। बिल्कुल हीमोग्लोबिन का जो मॉलिक्यूल है वो इसी तरीके से है। अगर आप हीमोग्लोबिन का परसेंटेज सेचुरेशन और उसके वॉल्यूम को अगर आप उसको एक ग्राफ के जरिए अगर आप देखें तो उसका ग्राफ लीनियर नहीं आता, बल्कि कैसा आता है, सिग्मोइड टाइप का इसका आता है। अगर इसके बीच में अगर आप इसका ग्राफ खींचे तो इसका ग्राफ लीनियर नहीं आता। यानी अगर इसको प्रेशर और परसेंटेज सेचुरेशन अगर इसके बीच अगर आप ग्राफ खींचे तो अगर हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल सिंपल मॉलिक्यूल होता कि हायर पार्शियल प्रेशर पे उसी बनिस्बत में ऑक्सीजन का परसेंट जो हीमोग्लोबिन का परसेंटेज सेचुरेशन है उसी हिसाब से बढ़ेगा और जैसे जैसे प्रेशर जाएगा वैसे वैसे कम होगा। लेकिन हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल इतना सिंपल मॉलिक्यूल नहीं है, बल्कि हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल थोड़ा डिफरेंट टाइप का मॉलिक्यूल है, इसलिए इसका जो कर्व आता है वो कुछ इस टाइप से आता है। इसको हम कहते हैं सिग्मोइड कर्व। इसको क्यों इस तरह से कहते हैं, क्योंकि हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल हायर पार्शियल प्रेशर पे इसका नेचर अलग टाइप से है और लोअर पार्शियल प्रेशर पे इसका नेचर अलग टाइप से होता है। बहरहाल तो बात दूसरी तरफ चली गई। यहां पर कहने का मतलब यह है कि जो हीमोग्लोबिन है ये हीमो, एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल चार हीमोग्लोबिन मोनोमर से मिलकर बना होता है। एडल्ट हीमोग्लोबिन के अंदर दो अल्फा चेन और जो बीटा चेन होती है, और फीटल हीमोग्लोबिन के अंदर दो अल्फा चेन और दो गामा चेन होती है। और आप ये याद रखिएगा कि जो फीटल हीमोग्लोबिन है ये ऑक्सीजन से बाइंड करने की एफिनिटी एडल्ट हीमोग्लोबिन के मुकाबले में ज्यादा होती है। बहरहाल तो आते हैं हम अपने टॉपिक पर कि at term 75 to 80% of the total haemoglobin is of fetal type. यानी जब बच्चा फुल टर्म में हो उस टाइम जो फीटस के अंदर जो टोटल हीमोग्लोबिन है उस टोटल हीमोग्लोबिन का 75 टू 80% जो हीमोग्लोबिन होगी वो फीटल हीमोग्लोबिन होती है।
कह रहा है कि fetal haemoglobin has more affinity to oxygen as compare to the adult haemoglobin, जो मैंने अभी आपको बताया। तो आप ये, ये पॉइंट याद रखिएगा कि adult haemoglobin appears from twenty fourth week, at term 75 to 80% of the total haemoglobin is of fetal type. ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी आप याद रखिएगा। और fetal haemoglobin has more affinity to oxygen as compare to the adult haemoglobin, ये भी आप याद रखिएगा। ये तीन चार पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में यही सबसे क्वेश्चन पुटअप होता है। नेक्स्ट है कि between six week to twelfth week, between 6 month to 12th month after birth, the fetal hemoglobin is completely replaced by the adult hemoglobin. कह रहे हैं कि आफ्टर बर्थ यानी जब बच्चा डिलीवर हो गया तो 6 से लेके 12 महीने के अंदर तक टोटल ही जो फीटल हीमोग्लोबिन है एडल्ट हीमोग्लोबिन से रिप्लेस हो जाती है। Between 6 to twelfth month after birth यानी पैदाइश के 6 से 12 महीने के बाद जो टोटल फीटल हीमोग्लोबिन है एडल्ट हीमोग्लोबिन के जरिए रिप्लेस हो जाती है। और life span of fetal RBC is 80 days. ये सारे पॉइंट्स क्या हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। आपके आरबीसी का लाइफ स्पैन कितना होता है, एडल्ट आरबीसी का लाइफ स्पैन, एनीवन, कोई भी life span of RBC. RBC का जो लाइफ स्पैन है जी 120 days. Life span of RBC कितना होता है, 120 डेज, ये आप याद रखिएगा। लेकिन फीटल आरबीसी का जो लाइफ स्पैन है वो 80 डेज होता है। ये दोनों आप फर्क याद रखिएगा। अगर सिर्फ एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि लाइफ स्पैन ऑफ आरबीसी, तो आपका आंसर 120 डेज बिल्कुल करेक्ट है। लेकिन अगर ये आता है life span of fetal RBC, अब आपका क्वेश्चन बदल गया, अब 120 डेज के बजाय 80 डेज, ये आप दोनों याद रखिएगा।
फीटल आरबीसी का जो लाइफ स्पैन है वो 80 डेज होता है, यानी 80 डेज के बाद ये आरबीसी क्या होती है, फ्रेजाइल हो जाती है और ये टूट जाती है। तो life span of fetal RBC is 80 days. तो इस स्लाइड के अंदर जितने भी पॉइंट्स हैं ये टोटल पॉइंट्स क्या हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं कि एम्ब्रियोनिक फेज में जो हीमोपोइसिस होती है वो यॉक सैक के जरिए होती है, टेंथ वीक से आपके लीवर के जरिए शुरू हो जाती है और नियर टर्म स्प्लीन और बोन मैरो के जरिए। एडल्ट हीमोग्लोबिन चौबीसवें हफ्ते में अपीयर हो जाती है। At the time of delivery या at full term total haemoglobin का 75 टू 80% फीटल हीमोग्लोबिन होती है और फीटल हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से एडल्ट हीमोग्लोबिन के मुकाबले में ज़्यादा एफिनिटी रखती है और छठे से बारहवें महीने के बाद यानी डिलीवरी के छठे से बारहवें में यानी छः महीने से लेकर एक साल के अंदर तक जो टोटल फीटल हीमोग्लोबिन है एडल्ट हीमोग्लोबिन के जरिए रिप्लेस हो जाती है और फीटल आरबीसी का जो लाइफ स्पैन है वो 80 डेज होता है। ये आप याद रखिएगा, it is the most important point for your exam purpose. कह रहा RH factor antigen develops in fetal blood as early at 38 days after conception, यानी प्रेगनेंसी के अड़तीसवें दिन, प्रेगनेंसी के अड़तीसवें दिन जो आरएच एंटीजन है ये डेवलप हो जाता है। यानी ब्लड ग्रुप दो तरह से है, एक एबीओ सिस्टम और एक आरएच सिस्टम। यानी अगर आरबीसी की मेम्ब्रेन पे अगर ए एंटीजन है तो उसको हम ब्लड ग्रुप ए कहेंगे, अगर बी एंटीजन है तो उसको ब्लड ग्रुप बी कहेंगे, ए और बी दोनों है तो ब्लड ग्रुप ए बी कहेंगे, और कोई भी एंटीजन नहीं है तो उसको हम कहेंगे ब्लड ग्रुप ओ। लेकिन इसके अलावा एक और एंटीजन पाया जाता है जिसको डी एंटीजन कहते हैं, या जिसको आप ए पॉजिटिव या ए निगेटिव। ए पॉजिटिव का मतलब ब्लड ग्रुप उसका ए है, यानी उसकी आरबीसी पर एंटीजन ए है, और साथ ही साथ उसका जो आरएच फैक्टर है या जो एंटी डी है वो भी मौजूद है। ए पॉजिटिव का मतलब एंटीजन डी भी मौजूद है और ए निगेटिव का मतलब एंटीजन डी मौजूद नहीं है। तो एंटीजन डी जो है या जिसको आप आरएच फैक्टर कहते हैं, ये आरएच फैक्टर, अ, कंसेप्शन के अड़तीसवें दिन अपीयर हो जाता है या डेवलप हो जाता है। कह रहे हैं कि RH factor antigen develops in fetal blood as early at 38 days after conception. कह रहे cord blood level of iron, ferritin, vitamin B twelve and folic acid are higher than maternal blood. कह रहे कि मैटरनल ब्लड के मुकाबले में जो कॉर्ड ब्लड होता है, यानी जो अम्बिलिकल कॉर्ड है, अम्बिलिकल कॉर्ड जो ब्लड होता है, उस ब्लड के अंदर आयरन का लेवल, फेरिटीन का लेवल, विटामिन बी ट्वेल्व का लेवल और फोलिक एसिड का लेवल मैटरनल ब्लड के मुकाबले में ज्यादा होता है। यानी कॉर्ड ब्लड के अंदर मैटरनल ब्लड के मुकाबले में आयरन भी ज्यादा पाया जाता है, फेरिटीन भी ज्यादा पाया जाता है। फेरिटीन क्या है? ये एक आयरन का कंपाउंड है जिसके फॉर्म में आयरन क्या होता है, स्टोर रहता है बॉडी के अंदर। विटामिन बी ट्वेल्व, इसका भी लेवल कॉर्ड ब्लड के अंदर मैटरनल ब्लड के मुकाबले में ज्यादा होता है, और फोलिक एसिड भी का लेवल जो है ये भी कॉर्ड ब्लड के अंदर ज्यादा होता है as compare to the maternal blood. तो अब कहते हैं cord blood level of iron, ferritin, vitamin B twelve and folic acid are higher than maternal blood. यानी मैटरनल ब्लड के मुकाबले में कॉर्ड ब्लड के अंदर आयरन का लेवल, फेरिटीन का लेवल, फोलिक एसिड का लेवल और विटामिन बी ट्वेल्व का लेवल ज्यादा होता है। कह रहा है leukocytosis appears after two month of pregnancy, यानी जो ब्लड, जो ब्लड सेल्स हैं, ये ब्लड सेल्स दो मंथ के बाद, प्रेगनेंसी के दो मंथ के बाद ब्लड सेल्स अपीयर हो जाती हैं। Leukocytes appears after two months of the pregnancy, यानी दो मंथ की प्रेगनेंसी के बाद, यानी आप यूं कहें कि तीसरे महीने के अंदर जो ब्लड सेल्स हैं, ल्यूकोसाइट्स जो हैं, ये ल्यूकोसाइट्स अपीयर हो जाती हैं। कह रहे WBC count at term fifteen to twenty thousand per cubic ML of blood, यानी जो per cubic ML of blood होता है, इसके अंदर जो डब्ल्यूबीसी की जो क्वांटिटी है वो पंद्रह से बीस हजार होती है। नॉर्मल जो है छह हजार से ग्यारह हजार होती है, लेकिन अभी आगे आपको आएगा कि <clears throat> अभी आपने सिर्फ पढ़ा ये क्या कि फीटस किसे कहते हैं और एम्ब्रियो किसे कहते हैं। आगे ये भी आएगा कि आप उसको नियोनेट कब कहेंगे, इन्फेंट कब कहेंगे, चाइल्ड कब कहेंगे। ये एज के अकॉर्डिंग सब आहिस्ता आहिस्ता आएगा, तो एक एक कर करके आप इसे याद रखिएगा। आपने डिफरेंस पूछा है कि maternal blood, what is the difference between maternal blood and cord blood. Oh, देखो प्रेगनेंसी के दौरान जैसे मान लो कि ये यूट्रस है, ठीक है, ये यूट्रस है और इस यूट्रस के अंदर बेबी जो है ये प्लेसेंटा है, ठीक है। बच्चा जब मां के पेट में है और ये अम्बिलिकल कॉर्ड के जरिए जुड़ा रहता है। आपको मैंने बताया कि अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर दो आर्टरी और एक वेन होती है, जिसको हम अम्बिलिकल आर्टरी और अम्बिलिकल वेन कहते हैं। अम्बिलिकल वेन के जरिए, अम्बिलिकल वेन के जरिए बच्चे को ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स पहुंचते हैं और अम्बिलिकल आर्टरी के जरिए बच्चे के या फीटस के जो मेटाबॉलिज्म का जो मेटाबॉलिज्म के, के नतीजे में जो वेस्ट प्रोडक्ट बनते हैं, ये वेस्ट प्रोडक्ट अम्बिलिकल आर्टरी के जरिए बाहर निकलते हैं। तो बच्चे को जो ये ब्लड मिलता है वो किसके जरिए मिलता है? मां के जरिए ही मिलता है। बच्चे को ये जो ब्लड मिल रहा है, ये बच्चे को ब्लड किसके जरिए मिल रहा है? मां के जरिए ही मिल रहा है। और किसके जरिए जा रहा है? अम्बिलिकल कॉर्ड के जरिए। बच्चे को खाना, बच्चा जब मां के पेट में है तो वो ना कुछ खा सकता है और ना ही कुछ उसको बाहर से आप दिया जा सकता है। तो जितनी भी चीजें उसको है, ये तमाम चीजें मां के ब्लड के जरिए, मैटरनल ब्लड से मुराद वो ब्लड जो मां का ब्लड है, यही मां का ब्लड किसके में जाता है? बच्चे के अंदर पहुंचता है। किसके जरिए? अम्बिलिकल कॉर्ड के जरिए। लेकिन उसके बीच में एक बैरियर लगा हुआ है प्लेसेंटा का, जिसको हम प्लेसेंटल बैरियर या प्लेसेंटल मेम्ब्रेन कहते हैं। तो जाहिर है कि मां के ब्लड के अंदर जितनी भी चीजें हैं वो तमाम की तमाम चीजें बच्चे के अंदर नहीं पहुंचती, बल्कि प्लेसेंटा जिस चीज को अलाउ करता है वही चीज निकलकर कहां, बच्चे के अंदर या मां के अंदर, या मां से बच्चे में, या बच्चे से मां के अंदर पहुंच। अभी आपको मैंने बताया था आर एच इनकम्पैटिबिलिटी की कि फर्स्ट प्रेगनेंसी के अंदर कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं आते हैं। अगर माँ क्या है, आर एच निगेटिव है और बच्चा आर एच पॉजिटिव है, इसका मतलब बच्चे के अंदर जो आरबीसी है उसकी मेम्ब्रेन पे एंटीजन डी पाया जा रहा है, जबकि, जबकि मदर के अंदर एंटीजन डी नहीं पाया जा रहा है। तो जाहिर है कि ये जो ब-, फीटल आरबीसी है, इस फीटल आरबीसी की मेम्ब्रेन पे एंटीजन डी मौजूद है, लेकिन फीटल आरबीसी इस प्लेसेंटल मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाती है। यानी जो फीटल आरबीसी है वो सिर्फ फीटस के अंदर ही सर्कुलेट करती है, बाहर प्लेसेंटा को क्रॉस करके नहीं जा पाती है। जबकि जो आपके जब फर्स्ट प्रेगनेंसी, जब डिलीवर, पहला बच्चा जब डिलीवर होता है तो ये जब प्लेसेंटल मेम्ब्रेन रप्चर होती है तो ये मैटरनल ब्लड और फीटल ब्लड मिक्स हो जाते हैं। जैसे ही फीटल आरबीसी मां के अंदर पहुंचती है, मां के जो बीटा सेल्स हैं वो एंटीजन डी के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाते हैं। जब ये एंटीबॉडी बन जाती है मां के अंदर तो ये एंटीबॉडी मौजूद रहती है ऑलरेडी सेकंड प्रेगनेंसी में। सेकंड टाइम जैसे ही प्रेगनेंसी होगी और उस टाइम बच्चा फिर आर एच पॉजिटिव हो और मदर तो ऑलरेडी आर एच निगेटिव है ही है, तो मदर की जो प्लाज्मा के अंदर जो एंटीबॉडी एंटीजन डी के अगेंस्ट बनी हुई है, ये एंटीबॉडी इस प्लेसेंटल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके बच्चे के अंदर पहुंच जाता है। जब ये एंटीबॉडी पहुंचता है तो एंटीबॉडी एंटीजन रिएक्शन होता है, ये एंटीबॉडी एंटीजन डी के डिस्ट्रॉय करता है, जिसके नतीजे में जो फीटल आरबीसी है इसका डिस्ट्रक्शन होता है एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन के जरिए, जिसके नतीजे में आपके एनीमिया डेवलप होती है या फिर इसी तरीके से आपके बिलीरुबिन का लेवल बढ़ जाता है, जिसके नतीजे में बच्चे की डेथ भी हो सकती है। तो मैटरनल ब्लड से मुराद जो मां का ब्लड है और कार्ड से मुराद अम्बिलिकल कॉर्ड से है, ठीक है, क्योंकि इसी अम्बिलिकल कॉर्ड के जरिए बच्चे को न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन मिलता है। बहरहाल कह रहे हैं कि WBC count at term fifteen to twenty thousand per cubic mm of blood. कह रहे हैं maternal immunoglobulin IgG crosses the placenta from twelfth week onward. देखो अभी मैंने जिस चीज की बात की थी कि जो इम्यूनोग्लोब्यूलिन जी है, जो immunoglobulin A, immunoglobulin B, immunoglobulin C, immunoglobulin D और इम्यूनोग्लोब्यूलिन जी, पांच तरह की इम्यूनोग्लोब्यूलिन पाई जाती है। ये ए, डी, ई, जी और M, immunoglobulin A, immunoglobulin E, immunoglobulin G और इम्यूनोग्लोब्यूलिन एम, ये पांच तरह की इम्यूनोग्लोब्यूलिन है, जिसमें आईजीजी जो है, जो आपकी ये कह सकते हैं कि जो आपके क्या उसको कहते हैं एंटीबॉडी, इम्यूनोग्लोब्यूलिन जी से मुराद क्या है, ये यही एंटीबॉडी है एक तरह से। ये इम्यूनोग्लोब्यूलिन कह के maternal immunoglobulin IgG crosses the placenta from twelfth week onwards. तो मां के अंदर जो इम्यूनोग्लोब्यूलिन है, जो एंटीबॉडी है, ये प्लेसेंटा को क्रॉस करके फीटस के अंदर पहुंच जाती है। कब से? फ्रॉम ट्वेल्थ वीक ऑनवर्ड्स, यानी जब बच्चा बारह हफ्ते का होता है तभी से। जाहिर है कि जब सेकंड प्रेगनेंसी के दौरान अगर मां के अंदर आ, आपके एंटीबॉडी बन गई है तो ये एंटीबॉडी क्या है, क्रॉस करके प्लेसेंटा से बच्चे के अंदर हो जाती है। तो उस टाइम बच्चे के अंदर एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शंस होते हैं। तो maternal immunoglobulin crosses the placenta from twelfth weeks onward, यानी बीसवें हफ्ते से ही ये जो मैटरनल एंटीबॉडी है या इम्यूनोग्लोबुलिन जी है, ये प्लेसेंटा को क्रॉस करके बच्चे के अंदर पहुंच जाती है। कह रहा kidney is not essential for survival of the foetus in utero. कह रहा कि जब बच्चा मां के पेट में है उस टाइम बच्चे को सर्वाइव करने के लिए, फीटस को सर्वाइव के लिए किडनी की जरूरत नहीं होती है। ठीक है, कह रहा kidney is not essential for survival of the foetus in utero, यानी जब बच्चा मां के पेट में है, यूट्रस के अंदर है, उस टाइम उसको सर्वाइव करने के लिए किडनी की जरूरत नहीं होती है। कह रहा है at term fetal urine output 650 ml per day, यानी फुल टर्म प्रेगनेंसी जो है at the time of delivery बच्चे के अंदर जो फीटल यूरिन आउटपुट है वो कितना होता है, 650 ml पर डे होता है। At term fetal urine output 650 ml per day. कह रहे foetus start swallowing amniotic fluid by sixteenth week. आपने देखा होगा कि ये जो बच्चा जब मां के पेट में है इसके चारों तरफ मेम्ब्रेन होती है। ये मेम्ब्रेन क्या कहलाती है, दो मेम्ब्रेन है, ठीक है। ये मेम्ब्रेन कहलाती है कोरियन और ये मेम्ब्रेन कहलाती है एमनियन। इस के अंदर ये क्या होता है, एमनियोटिक फ्लूइड होता है। तो कह रहा है कि fetus fetus start swallowing amniotic fluid by sixteenth week, यानी सोलहवें हफ्ते से जो फीटस है एमनियोटिक फ्लूइड को स्वेलो करने लगता है। कह रहा fetus start swallowing amniotic fluid by sixteenth week, यानी सोलहवें हफ्ते से ये जो फीटस है, ये जो बच्चा मां के पेट में पल रहा है, ये क्या कर रहा है, एमनियोटिक फ्लूइड को स्वेलो करना शुरू कर देता है। कह रहा है meconium appears from twentieth week. Meconium कब से अपीयर हो जाता है, बीसवें हफ्ते से। और म्यूकोनियम क्या है, ये आपके इंटेस्टाइनल क्या है, स्टूल है, जो बच्चा डिलीवरी के बाद फौरन इंटेस्टाइन से अपने स्टूल को खारिज करता है, वो क्या कहलाता है, म्यूकोनियम कहलाता है। तो meconium appears from twentieth week. अगर म्यूकोनियम जो है वो बीसवें हफ्ते से अपीयर हो जाता है। कह रहे sebaceous gland appears by twentieth week, यानी जो बच्चे की स्किन के ऊपर जो सीबेसियस ग्लैंड है, ये सीबेसियस ग्लैंड बीसवें हफ्ते से अपीयर हो जाती है। Lanugo appears by sixteenth week. Lanugo जो है वो भी क्या हो जाता है, सोलहवें हफ्ते से अपीयर हो जाता है। तो लैनुगो है क्या, कह रहे हो कि lanugo is very thin, soft, usually unpigmented downy hair that is found on the baby of the fetus or newborn human. It is first hair to be produced by the fetal hair follicles. कह रहे कि जो बच्चे की स्किन है, इस स्किन के ऊपर बहुत सॉफ्ट टाइप के डाउनी क्या है, बाल पाए जाते हैं। ये बाल क्या कहलाते हैं, लैनुगो कहलाते हैं। बच्चे की स्किन के ऊपर बाल पाया जाता है, बिल्कुल सॉफ्ट होता है, अनपिगमेंटेड होता है और बिल्कुल इस तरह से डाउनी होता है, यानी स्किन के साथ लगा हुआ होता है बेबी के ऊपर या न्यू बॉर्न के ऊपर, जो क्या कहलाता है, लैनुगो कहलाता है। It is first hair to be produce by the fetal hair follicle. कह रहे हैं कि ये जो बाल है, ये जो हेयर है, ये फर्स्ट हेयर है जो बच्चे के अंदर पैदा होता है। It is the first hair to be produced by the fetal hair follicles. जो स्किन के ऊपर हेयर फॉलिकल्स हैं, उन हेयर फॉलिकल के जरिए ये जो हेयर्स बनते हैं, ये पहले हेयर्स होते हैं और ये सोलहवें हफ्ते में अपीयर हो जाते हैं, जिनको लैनुगो कहा जाता है। ठीक है, तो lanugo appear by sixteenth week और amniotic fluid swallowing started swallowing by sixteenth week, यानी फीटस जो है एमनियोटिक फ्लूइड को सोलहवें हफ्ते में, सोलहवें हफ्ते से ही क्या करता है, स्वेलो स्वेलो करना शुरू कर देता है। और लैनुगो जो है ये भी क्या है, सोलहवें हफ्ते में अपीयर हो जाते हैं। और म्यूकोनियम भी बीसवें हफ्ते में अपीयर हो जाती है और सीबेसियस ग्लैंड भी बीसवें हफ्ते में अपीयर हो जाती है। आप दोनों सोलह को एक साथ याद कर लीजिए और बीसवें हफ्ते को एक साथ याद कर लीजिए। यानी meconium appears from twenty week week और sebaceous gland appears by twenty week, यानी बीसवें हफ्ते में म्यूकोनियम भी अपीयर हो जाता है और बीसवें हफ्ते में सीबेसियस ग्लैंड भी अपीयर हो जाती है। और जो लैनुगो है वो सोलहवें हफ्ते में अपीयर होता है और बच्चा जो है सोलहवें हफ्ते में एमनियोटिक फ्लूइड को स्वेलो भी करने लगता है। ठीक है, तो इसे आप याद रखिएगा।
कह रहा greenish black of meconium is due to bile pigment specially biliverdin. कह रहा है कि जो म्यूकोनियम है ये ग्रीनिश ब्लैक टाइप का आपको हो जाता है किस कंडीशन में? Due to bile pigment specially biliverdin की वजह से। यानी जो हीमोग्लोबिन के टूटने के नतीजे में हीम और ग्लोबिन बनते हैं, फिर हीम टूटता है तो आयरन और बिलीवर्डिन में बनता है। तो जो ग्रीनिश ब्लैक म्यूकोनियम है वो किसकी वजह से होता है? बिलीवर्डिन की वजह से होता है। कह रहा है breathing movement of foetus identified by eleventh week. कह रहा है कि बच्चे का जो ब्रीदिंग मूवमेंट है ये आइडेंटिफाइड कब होता है? एलेवेंथ वीक में। जबकि अगर आप जानते हैं कि इंट्रायूट्राइन लाइफ के अंदर बच्चा सांस नहीं लेता, यानी सांस नहीं लेने का मतलब क्या है, उसका जो लंग्स है वो लंग्स क्या है, फंक्शनल नहीं होता है, उसको जो ऑक्सीजन है वो मैटरनल ब्लड से मिलती है। लेकिन ये जो ब्रीदिंग टाइप के ये जो मोमेंट हैं, ये ब्रीदिंग टाइप का मोमेंट ग्यारहवें हफ्ते से ही शुरू हो जाता है। कह रहा है कि during tenth and eleventh week of the pregnancy the developing foetus will start to inhale tiny bits of amniotic fluid. यानी जब फीटस जो है मां के पेट में होता है कब, दसवें से ग्यारहवें हफ्ते में, तो उसी टाइम क्या होता है कि थोड़ा थोड़ा एमनियोटिक फ्लूइड को स्वेलो करने लगता है। This inhalation is more like to swallowing movement. ये क्या है, बिल्कुल इसी तरह से है जैसे स्वेलोइंग मूवमेंट होता है। It helps the baby's lungs as they begin to develop. ये जो स्वेलोइंग मूवमेंट है उसका, फीटस का, ये लंग्स डेवलपमेंट में मदद करता है। It helps the baby's lung as they begin to develop by the thirty second, यानी बत्तीसवें हफ्ते में जब प्रेगनेंसी होती है, बे, बे, a baby will begin to practice breathe like, यानी जब बच्चा मां के पेट में बत्तीसवें हफ्ते के अंदर पहुंचता है तो वो ब्रीदिंग लाइक मूवमेंट की प्रैक्टिस शुरू हो जाती है। Less like swallowing and involve compression and expanding the lung. यानी ये जो मूवमेंट होगा बत्तीसवें हफ्ते में, ये मूवमेंट क्या होता है, लंग्स के अंदर ब्रीदिंग टाइप के मूवमेंट शुरू हो जाते हैं। एक बार क्या होता है, कंप्रेशन होता है और एक बार एक्सपेंडिंग होती है लंग्स की, यानी लंग एक बार कंप्रेस करता है, एक बार क्या होता है, एक्सपेंड होता है। जैसे हम एयर को इनहेल करते हैं तो लंग्स क्या होता है, एक्सपेंशन होता है, और जब एक्सहेल करते हैं तो लंग्स क्या होता है, कंप्रेस होता है। तो बच्चे, बच्चे के अंदर शुरुआत कब से होती है, दसवें से ग्यारहवें हफ्ते में स्वेलोइंग मूवमेंट टाइनी, यानी थोड़ा थोड़ा एमनियोटिक फ्लूइड वो स्वेलो करने लगता है, जिसके नतीजे में क्या होता है, लंग्स का डेवलपमेंट शुरू होता है। और जब बच्चे की एज कितनी होती है, बत्तीस हफ्ते हो जाती है intrauterine life at the age of foetus, तो क्या होता है कि ये जो बच्चे के अंदर ब्रीदिंग टाइप के मूवमेंट स्टार्ट होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो लंग्स के अंदर कंप्रेशन और एक्सपेंशन शुरू हो जाता है। तो ये जो मूवमेंट हो रहे हैं ये लंग्स के एक तरह से आप यूं कह सकते हैं कि ब्रीदिंग मूवमेंट की प्रैक्टिस होना शुरू हो जाती है। कह रहे हैं hypoxia and maternal cigarette smoking decrease fetal breathing movement. चाहे मां के अंदर क्या हो, हाइपोक्सिया हो। हाइपोक्सिया किसे कहते हैं? Hypoxia, anyone, what is the hypoxia? Hypoxia is the reduced supply of oxygen to the tissue. Hypoxia is the reduced supply of the oxygen to the tissue. यानी टिश्यू को अगर ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो जाए तो उसको हम क्या कहते हैं, हाइपोक्सिया कहते हैं। ठीक है, तो कह रहे हैं कि हाइपोक्सिया की कंडीशन में या मैटरनल सिगरेट स्मोकिंग की कंडीशन में जो फीटल ब्रीदिंग मूवमेंट हैं, ये फीटल ब्रीदिंग मूवमेंट क्या हो जाते हैं, डिक्रीज हो जाते हैं। हाइपोक्सिया की कंडीशन में और मैटरनल सिगरेट स्मोकिंग की कंडीशन में जो फीटल ब्रीदिंग मूवमेंट हैं ये डिक्रीज हो जाते हैं। ठीक है, आज के लिए इतना रहने देते हैं, थोड़ा सा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, चलो इसको खत्म ही कर लेते हैं। सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप याद रखिएगा।
कह रहे nausea and vomiting of pregnancy typical begins around the fourth to seventh week and ends by twelfth week. अब देखिए आमतौर से क्या होता है कि प्रेगनेंसी के अंदर नोजिया और वोमिटिंग स्टार्ट हो जाती है। ये नोजिया और वोमिटिंग कब स्टार्ट होती है? चौथे महीने से लेकर सातवें महीने के बीच में और बारहवें महीने में, लगभग बारहवें हफ्ते में, महीने नहीं। ये नोजिया और वोमिटिंग प्रेगनेंसी में एक टिपिकल साइन है और ये कंडीशन चौथे हफ्ते से लेकर सातवें हफ्ते में स्टार्ट होती है और बारहवें हफ्ते में, चौथे हफ्ते से लेकर सातवें हफ्ते तक स्टार्ट होती है और बारहवें हफ्ते में कंप्लीट हो जाती है। हाइपोक्सिया की जो करेक्ट डिफिनीशन है वो ये है कि reduce supply of oxygen to the tissue. अगर टिश्यू को ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो जाए तो ऐसी कंडीशन क्या कहलाती है? हाइपोक्सिया कहलाती है। फिर हाइपोक्सिया की तीन चार किस्में हैं, hypoxic hypoxia, stagnant hypoxia, histotoxic hypoxia, anaemic hypoxia, ये अलग हाइपोक्सिया की टाइप्स हैं। ठीक है, तो आप हाइपोक्सिया की अगर यानी अगर टिश्यू को ऑक्सीजन की सप्लाई किसी भी वजह से कम हो जा रही है, हो सकता है कि ये पार्शियल हाइपोक्सिया हो या हो सकता है कि एज ए होल हाइपोक्सिया हो। जब आप हाइपोक्सिया पढ़ेंगे फिजियोलॉजी के अंदर तो वहां पर आप पढ़ेंगे कि हाइपोक्सिया कैसे होता है। बहरहाल तो nausea and vomiting of the pregnancy typically begins around the fourth to seventh week of pregnancy and ends by the seven, uh, twelfth week. यानी जो वोमिटिंग और नोजिया है ये चौथे से सातवें हफ्ते में स्टार्ट होता है और बारहवें हफ्ते में डिसअपियर हो जाता है। कह रहा हाइपर एमेसिस ग्रेविडेरम में भी associated with electrolyte imbalance, specially hyperchloremic metabolic acidosis, hyperchloremic metabolic acidosis, 5% weight loss and persistent ketonuria. कह रहे हैं कि हाइपर इमेसिस ग्रेविडेरम यानी फीटस की वजह से, यानी प्रेगनेंसी की वजह से जो हाइपर एमेसिस है यानी बहुत ज्यादा वोमिटिंग जो स्टार्ट होती है वो किसकी वजह से होती है? स्पेशली इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस की वजह से। किसकी वजह से? इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस। दो तीन क्वेश्चन इसमें एक साथ हैं इस पॉइंट के अंदर कि hyperemesis is gravidarum may be associated with electrolyte disbalance.
तो पहला पॉइंट तो यही बन गया कि hyperemesis gravidarum associated with electrolyte imbalance, यानी इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस होने की वजह से हाइपर एमेसिस ग्रेविडेरम होता है। और ये किसकी वजह से? स्पेशली हाइपरक्लोरेमिक मेटाबॉलिक एसिड, यानी क्लोराइड आयन का कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाने की वजह से हाइपरक्लोरेमिक मेटाबॉलिक एसिडोसिस, यानी क्लोराइड आयन की ज्यादती की वजह से अगर मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो जाए तो उस कंडीशन में हाइपर एमेसिस ग्रेविडेरम होता है। कह रहा फाइव परसेंट वेट लॉस उसकी वजह से भी होता है, और परसिस्टेंट कीटोनूरिया, यूरिन के अंदर लगातार कीटोन बॉडीज आ रहे हैं, यानी फैट का जो कंप्लीट मेटाबॉलिज्म ना हो तो उसके नतीजे में क्या होता है, कीटोन बॉडीज बॉडी के अंदर पैदा होते हैं। तो इस अगर यूरिन के साथ कीटोन बॉडीज आ रहे हैं और लगातार ये आ रहे हैं तो उस कंडीशन में हाइपर इमेसिस ग्रेविडेरम होता है, यानी इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस की वजह से, फाइव परसेंट वेट लॉस होने की वजह से और कीटोनूरिया की वजह से हाइपर एमेसिस ग्रेविडेरम होता है। कह रहा for women with severe prolonged vomiting supplemental thiamines should be given to the prevent Wernicke's encephalopathy, यानी अगर मदर को हाइपरएमेसिस ग्रेविडेरम ज्यादा दिन तक वोमिटिंग हो रही है तो उस कंडीशन में हम मदर को क्या देते हैं, thiamine. Thiamine is the vitamin B one. Vitamin B one हम बाहर से देते हैं सप्लीमेंट के तौर पर ताकि वर्निक्स इंसेफेलोपैथी ना हो, यानी वर्निक्स इंसेफेलोपैथी के प्रिवेंट के लिए अगर मदर को बहुत ज्यादा वोमिटिंग हो रही है तो वर्निक्स इंसेफेलोपैथी को प्रिवेंट करने के लिए हम थियामिन का सप्लीमेंट देते हैं। वर्निक्स इंसेफेलोपैथी क्या है? कहते हैं Wernicke's encephalopathy also, Wernicke's encephalopathy is the presence of neurological symptoms caused by the biochemical lesion of the central nervous system after exhaustion of vitamin B reserve, in particular thiamine. यानी उसकी वजह से क्या हो जाता है, आपके अटैक्सिया की कंडीशन पैदा हो जाती है, यानी आदमी लड़खड़ा के चलता है, ऑप्थाल्म और अटैक्सिया के अलावा एक कंडीशन और आती है, कंफ्यूजन भी हो जाता है, चूंकि ये नर्वस डिसऑर्डर शुरू हो जाते हैं विटामिन बी वन की कमी से, तो जिसकी वजह से वर्निक्स इंसेफेलोपैथी होती है। वर्निक्स इंसेफेलोपैथी में आमतौर से क्या होता है कि एक तो अटैक्सिया हो जाएगा, आदमी चलेगा तो लड़खड़ा के चलेगा, और साथ ही साथ मेंटल कंफ्यूजन, वो कंडीशन हो जाती है, तो उस कंडीशन को हम कहते हैं वर्निक्स एन्सेफेलोपैथी या वर्निक्स इंसेफेलोपैथी कहते हैं। तो वर्निक्स इंसेफेलोपैथी को प्रिवेंट करने के लिए सप्लीमेंटल विटामिन बी वन का इस्तेमाल मदर को किया जाता है। कह रहा cardiac output increase in pregnancy, यानी प्रेगनेंसी में कार्डियक आउटपुट इंक्रीज हो जाता है। कार्डियक आउटपुट किसे कहते हैं? एक मिनट के अंदर हार्ट जितना ब्लड का वॉल्यूम इजेक्ट करता है उसको हम कार्डियक आउटपुट कहते हैं। एक होता है स्ट्रोक वॉल्यूम, दूसरा होता है कार्डियक आउटपुट। यानी एक कंट्रैक्शन के दौरान ब्लड का जितना वॉल्यूम इजेक्ट होता है उसको हम कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। और एक मिनट में, जैसे मान लो अगर एक हार्ट रेट कितना है, सेवेंटी है, तो एक मिनट में सेवेंटी बार हार्ट पंप कर रहा है, तो सेवेंटी टाइम्स ब्लड क्या है, पंप आउट हो रहा है। तो ब्लड का जितना अमाउंट एक मिनट के अंदर हार्ट के जरिए पंप आउट हो रहा है, या आप कह सकते हैं कि लेफ्ट वेंट्रिकल के जरिए एक मिनट में ब्लड का जितना अमाउंट पंप हो रहा है उसको हम क्या कहते हैं, कार्डियक आउटपुट कहते हैं। तो कह रहे हैं कि cardiac output increases in pregnancy, pregnancy के दौरान कार्डियक आउटपुट इंक्रीज हो जाता है। First by increase stroke volume, पहले क्या होता है, स्ट्रोक वॉल्यूम इंक्रीज होता है। जाहिर है कि अगर स्ट्रोक वॉल्यूम इंक्रीज होगा अल्टीमेटली कार्डियक आउटपुट इंक्रीज हो जाएगा। स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं एक बार जब हार्ट पंप करता है तो जितना ब्लड का अमाउंट लेफ्ट वेंट्रिकल के जरिए इजेक्ट होता है, ब्लड के उस वॉल्यूम को हम कहते हैं, क्या कहेंगे, stroke volume. Normally stroke volume 70 ml के करीब होता है। बहरहाल स्ट्रोक वॉल्यूम लगभग कितना होता है, नियर अबाउट 70 ml। दूसरा है इजेनमेंजर सिंड्रोम। इजेनमेंजर सिंड्रोम क्या है? कह रहा है Eisenmenger syndrome is defined as the process in which a long standing left to right cardiac shunt, left to right cardiac shunt. अगर मान लीजिए कि ये हार्ट है, ठीक है, ये एट्रियम है, ये वेंट्रिकल है, ये राइट एट्रियम, ये लेफ्ट एट्रियम, ये राइट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट वेंट्रिकल। जाहिर है ब्लड इससे इससे आता है, यहां से फिर लंग्स में, और लंग्स से फिर इसमें, और फिर इससे, और फिर यहां से पूरे बॉडी में आता है। कह रहा है कि long standing left to right shunt. आपको पता है कि लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जो ब्लड होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर वो ब्लड कैसा होता है, प्योर ब्लड होता है या ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। अगर ये लेफ्ट वेंट्रिकल का ब्लड राइट वेंट्रिकल में आता है ठीक है, लेफ्ट वेंट्रिकल का ब्लड अगर राइट वेंट्रिकल के अंदर आता है तो कोई प्रॉब्लम बच्चे के अंदर जो साइनोसिस है वो साइनोसिस नहीं डेवलप। क्यों? क्योंकि जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के साथ मिक्स होता है राइट वेंट्रिकल के अंदर, और राइट वेंट्रिकल का ब्लड कहाँ जाता है? लंग्स के अंदर जाता है। तो जाहिर है कि राइट वेंट्रिकल यानी लेफ्ट वेंट्रिकल से कुछ ब्लड अगर किसी भी तरह से जो इंटरवेंट्रिकुलर जो सेप्टम है, इसमें इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम के अंदर अगर कोई डिफेक्ट है, कोई होल है, इसका मतलब क्या है कि लेफ्ट वेंट्रिकल का ब्लड कहाँ आ रहा है? राइट वेंट्रिकल में। तो राइट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड का अमाउंट ज्यादा हो जा रहा है। जब राइट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड का अमाउंट ज्यादा होगा तो राइट वेंट्रिकल जो लंग्स को ब्लड जहां जा रहा है राइट वेंट्रिकल से, वो ज्यादा अमाउंट लंग्स के अंदर जाएगा। जब लंग्स के अंदर ब्लड ज्यादा पहुंचेगा तो पल्मोनरी हाइपरटेंशन हो जाएगा, क्योंकि उसके अंदर प्रेशर ज्यादा पड़ेगा, जिसके नतीजे में पल्मोनरी हाइपरटेंशन हो जा रहा है। तो उसी को कह रहा है कि which a long standing left to right cardiac shunt caused by the congenital heart defect, typically by the ventricular septal defect या एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। कह रहा है चाहे वो एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट हो या वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट हो, काजेज पल्मोनरी हाइपरटेंशन, जिसके नतीजे में क्या हो जाएगा? पल्मोनरी हाइपरटेंशन हो जाता है। And eventually reversal of the shunt into the cyanotic right to shunt. अगर ये ज्यादा दिन तक रहा तो फिर क्या हो जाता है? राइट टू लेफ्ट शंट हो जाता है। राइट टू लेफ्ट शंट का मुराद ये है कि राइट वेंट्रिकल के अंदर जो ब्लड है, ये ब्लड कैसा है? ये क्या है? इंप्योर ब्लड है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। जब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जाएगा और ये लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड क्या है, पूरे बॉडी के अंदर सप्लाई हो रही है, तो प्योर ब्लड के अंदर इम्प्योर ब्लड क्या है, शामिल हो जा रहा है। तो जाहिर है कि जब इम्प्योर ब्लड बॉडी के अंदर सप्लाई होगा तो बॉडी के अंदर क्या हो जाएगी, आपके जो फीटस है, जो बेबी है, उस बेबी के अंदर क्या हो जाएगा, साइनोसिस हो जाएगी। तो उसी को कह रहा है एंड रिवर और eventually reversal of the shunt into a cyanotic right to left shunt. उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, right to left shunt, right to left shunt के कंडीशन में साइनोसिस डेवलप हो जाएगी। The most common cause of Eisenmenger syndrome is a large ventricular septal defect. कह रहा है कि आमतौर से जो कॉजेज है आइज़नमेंगर सिंड्रोम का, वो मेन कॉज क्या है, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट है।
आइज़नमेंजर सिंड्रोम का जो मोस्ट कॉमन कॉज है वो वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट है। The most common cause of Eisenmenger syndrome is a large ventricular septal defect. कह रहे women with Eisenmenger syndrome है ए मॉर्टेलिटी रेट 50%, यानी एक वोमेन है जिसके अंदर क्या है, आइज़नमेंजर सिंड्रोम है, तो उसके अंदर जो मॉर्टेलिटी रेट है वो 50% है। अगर फीटस के अंदर है तो वो भी mortality rate 50% and pre term delivery rate 85% है। यानी मदर के अंदर अगर आइज़नमेंजर सिंड्रोम है तो मदर का जो मॉर्टेलिटी रेट है वो 50% है। अगर फीटस के अंदर आइज़नमेंजर सिंड्रोम है तो तब भी क्या है, जो मॉर्टेलिटी रेट है वो 50% है और प्री टर्म डिलीवरी इस कंडीशन में 85% होती है। तो आपको जो इसमें मेन याद रखनी है कि आइज़नमेंजर सिंड्रोम क्या है। आइज़नमेंजर सिंड्रोम स्पेशली क्या है कि वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट की वजह से होता है। अगर लेफ्ट टू राइट शंट है तो उसकी वजह से पल्मोनरी हाइपरटेंशन होता है और राइट टू लेफ्ट शंट है तो उसकी वजह से साइनोसिस डेवलप होती है। ये आप मेनली याद रखिएगा। तो ये था आपका आज का लेक्चर जिसके अंदर कुछ अच्छे खासे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। ईच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप याद रखिएगा, ठीक है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में फिर आपसे मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।